येलो दोस्तो आज की स्वीड़ में मैंने आपको बताया है कि इस तरह की जो पूरानी अलमारी या फिर आपके गर में तुझोरी है उसे रिपेंटिंग कैसे कर सकते हैं ये प्रोसेस देखने के बाद आप भी कुछ इस तरह से बिलकुल आसानी से और बेतर इन तरीके से यान कि यह भी लिखेंगे और शुर्ष के लिखेंगे है पासान से इसे इसे scratch करका निकल सकते हो जब अजस्ति नहीं करना है दूस्तों कर ना निकले तो दूसरी बार भी हमें वहाँ पर थेनर लगाना है और फिर इस तरह से scratch करना है तो पूरा निकल जाएगा अगर कहीं से भी आपको गल्ती से कुछ इस तरह का कलर भी निकल जाए तो कोई टेंशन के बाद नहीं हो आप सेंड पेपर से आप गिज़ो और फिर हो जाएगा अभी हम बात करते कि इसे पूरा देखो हमने सब जगा पर क्लीन कर लिया इसके बाद हम सेंडिंग करेंगे सेंडिंग करने के लिए हम सेंडर मसिन का यूज किया ह आप अगर आपके घर में करना चाहते हो तो वहां पर पहले 150 नमर का पेपर लेजिए और उसके बाद अच्छे से गिस दिए गिसने के बाद आपको लगए कि अभी जो पेपर के लाइन्स वगरे आ रहे है थोड़ा स्क्रॉक आ तो वहां पर आप 220 नमर का पेपर से गिस द आना चाहिए अच्छे से जैसे कि यह थोड़ी देर पहले आप देखो निचे थोड़ा ब्ली हो जिख रहा है वैसा देखना चाहिए उपर इस तरह से मार्किंग है गंद की यह रश्ट है जितना भी ऊच्छे से क्लीन कर लेना है तो यह नहीं करोगे ना तो आपका कलर है हो अच्छे से ने चिपकेगा और कुछ टाइम के बाद वह अलम से निकल जाएगा अभी मैं आपको बताता है उसके उपर हम कांचा कलर करने वाला है तो यहां पर हमारे पास यह पास इस तरह का टूल है अगर आप यह टूल खरेदना चाहते हो तो मैंने नीचे डिक्रिप आपको यह वाला ग्रे कलर है और हमने पूरी अलमारी के लिए दो लिटर कलर उसकी है अंदर और बाहर दोनों तरप के लिए दो लिटर में आराम से हो जाएगा फिर भी हमारे पास सो दो सो एमल बच जाएगा टचिंग के लिए अब यहां पर साइड में आप जेक्शिवा इस तरह से टकन लगा गए यह टाइट किसले करना है तो वह भी मैं आपको दिखाता हूँ इस तरह से टाइट कर दो और फिर अच्छे से पूरा डबे को हिलाओ यह हिलाने से फाइदा है होगा कि अज डबे के अंदर जितना भी कलर चिपका होगा वह एकदम क्लेन हो जाए है अब हम इसे इस प्रेगन में डालते है पार लहें बर उसको memoir को चानके डालना है तो नोसल चे अच्छांड को सकता है यह आप में कर दो चंट मेरे क्या ये ऐ क्लर में होतं हमारी सहयद क्राब होता है अगर आप ब्रस अगर से डारेक्ट कर रहे हो तो वहां पे आप अपना रुमाल होता है वो भी लगा सकते हैं फिर कोई ऐसा पांदस रुपे में जो मिलता है न मेडिकल मास्क वो भी यूज़ कर सकते हैं कड़ा तो अभी हम सबसे पहले अंदर से श्टार्ट करेंगे है कि बाहर की तरफ में इससे सिधा भी करना होता है तो अंदर करने के लिए कुछ सद्रा से कितना सारा हमने मास्क का पे बहुए किस वज़े से साफ साफ आप लिक्रेए को कितना सारी यहां पर color है वो अंदर जाके बापीस आ रहा है तो सब कहां पर जाएगा अपने मुद्पे आएगा या फिर अपने आख पर चस्में के वाज़े से कही बार ऐसा होता है वो color आता है तो सीजय चस्पे बें लगता है दीखता नहीं अभी अंदर किस तरह से color करना ह हो सकता है आपके है या वो double dole अलमाली हो तो उसे भी इसी तरह से कना है उसके behavior निकलते है तो निकालके उसे color करना है और आरम से फिर अलग- जो77ตके और अंदर से पहले कर देना है राव घिलाइब में भाए आ रखना हुता है क्योंकि उसमेही सब्सेर अच्छी के выступ here पर बाहर नहीं होना चाहिए क्योंकि बाहर ही जो दिखता है वो बिखता है यसी बात है अब इसे हम खड़ा कर लेते हैं और इसे हम अच्छे से सैट करेंगे कि अभी जो हमने अंदर रखा है ना उसको हमारे एक्जिस्ट फेन आप पीछे दिख रहे हो उस तरह डायरेक्शन में कर देगी चाँकि जितना भी वेष्ट मटेल हुए जुस अच्छे से शूक के बाहर फेक्श सके तो इसी तरह से करना है यहां तक KARख करना और हो सके चैनल को सब्सक्राइब कर देना अभी सबसे पहले जितने बहर हमने धू व blijकर दिना कॉष्व यह खान है ना क्योंक पहले थोड़ा अलका कलर लगा देजी यानि कि जैसे कि आप देखो यहां पर कहीं पर छूट रहा है कि पटले लिएर लगा नहीं है एक साथ आप डबल लगाने जाओंगे यहां फिर एक ही साथ में आप complete करने जाओंगे तो वो छूट सकता है वहां पर ड्रीब होने का process आख जाते हैं तो इस तरह से कड़ पूरे पे वर से दिए करें तो इसलेगर करें के सबीरधें मेर गिन तो हो और खनी पर सांफे सब्सक्राइब करें नियूजर और से ब्रुष बेंद को भुड़व क्या कि अउन्ष केरें पर में सेटाइब मैंने आपको यह ट्रीक बता है याद रखना आप अगर ब्रस या फिर रोलर से अपने घर पर करना चाहते हो तो किस तरह से कर सकते हो फिर से एक बार बता देता हूँ ब्रस करना है ब्रस से अच्छे से पहले सब जगा पर कर देना है यानि कि चार बाई चार का एक छोटा आधी अलमारी करनी जैसे कि अभी हुई और उसके उपर वो रोलर गुमाऊगे तो फिनिशिंग काफी अच्छे आजाएगी अगर वो आपको किट चाहिए तो वो भी में डिस्क्रिप्टर में दे दूगा वहां पर आपको ब्रस रूलर मास्किंग टैप वो सब मिल जाएगा तो यहां पर अभी हमारा ओल्मस्ट कतम हो चुका है पीछे का पार्ट भी में जल्दी जल्दी करके आपको दिखा देता हूं तो दोस्तों यहां पर फिर से मैं बता द ना देगें यह दो तो यह दो सबस्क्रिप्टर में और फिर अबना थिखा देए तो दोस्तों यह खतम हो जाने के बाद आपको दिखाता हूं कि हमने किस तरा से पूरी अलमारी को अच्छे से मैंटिंग किया है यह पोसे सब कैसे लागी हमने कमें बता रहां कुछ भी प् तो यहां पर दो कोटिंग किया था आ गए आप देख सकते हो कितने अच्छे से फिनिशिंग आई है अभी मैं आपको नजदीक से पूरा जो ड्रोवर है वह दिखा देखो उपर लाइट है लाइट की वज़ए से भी कितना अच्छे से दिख रहा हो और कहीं पर छोटी या फ पुट्टि बगरा यूज़ कर सकते हो तो इस तरह से पूरी अलमारे आपको दिख रहे हैं तूज ट्रांस्परारंट सब पीछे का दिख रहा है इतना अच्छे से कलर की है तो आए होब जोस्तों आपको ये पूरी वीडियो पसंद आई है वीडियो पसंद आई तो वीड किसी और वीडियो में